हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे। तो क्या, कब, कहाँ, कैसे, क्यों, इन सब सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो अगर आप वाकई इनको समझना चाहते हैं तो इस वीडियो का अंत तक ज़रूर देखिएगा। जितना अच्छे से हो सका उतना अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगी। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का टॉपिक है हमारा वी फ्रागन के अबाउट के जर्मन में वी फ्रागन के वर्ड्स कौन से हैं, इनका इस्तेमाल कैसे है, ठीक है। वाज, व्हाट, क्या, warum, why, wer, who, when, whom, wo, where, woher, where from, where from मतलब कि कहाँ से, wohin, where to यानी कि कहाँ को, ठीक है। ये दोनों अलग अलग वर्ड हैं। Wie, how, wann, wenn, welcher, which, ये सारे के सारे ही इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। लेकिन इनके अलावा भी दो वर्ड्स ऐसे हैं जिनको अलग से मैं आपको समझाऊंगी, और वो हैं wie viel और wie viele। Wie viele क्या होता है? How many. Wie viel क्या होता है? How much. Wie viel how much मतलब ये किसी की क्वालिटी को बताता है, वक्त को बताता है और ऐसी चीज़ जो गिनी ना जा सके, ठीक है। और wie viel how many को बताता है यानी कि कितने, क्वांटिटी बताता है जो ऐसी चीज़ के गिनी जा सके, ठीक है। इसको मज़ीद डिटेल के साथ कुछ एग्जाम्पल के साथ समझने की कोशिश करते हैं। ये दोनों वर्ड्स ही जर्मन में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो लेकिन ये दोनों अपनी मीनिंग आप रखते हैं। Wie viel जो है इसका मतलब है how much और wie viele का मतलब है how many. Wie viel मतलब कि कितना, कितने, उसको मतलब दो तरीक़ों से हम इस्तेमाल कर सकते हैं। एक जिसकी बात करनी हो उसके साथ लगा के, और दूसरा जब कीमत की बात करनी हो तो कीमत की बात करनी हो, for example wie viel Geld brauchen Sie, how much money do you need, ich brauche nur zehn Euro, I need only ten euros. Nur कहते हैं ओनली को, यहाँ पे एडवर्ब इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। तो ये हो गई एग्जांपल how much की। इसके अलावा भी आप बहुत सारी एग्जांपल लिख सकते हैं, जैसे कि आपने अगर टाइम का पूछना है तो आप इस तरह पूछ सकते हैं कि wie viel Zeit hast du, आपके पास कितना वक्त है। और अगर किसी चीज़ की कीमत पूछनी हो तो आप इस तरह पूछ सकते हैं कि wie viel kostet deine Jacke। लेकिन जब हम wie viele की बात करेंगे तो इसमें क्या होगा कि हमने उसकी क्वांटिटी बतानी है, ऐसी चीज़ जो गिनी जा सके, how many, ठीक है। तो for example wie viele Autos haben Sie, how many cars do you have, ठीक है। यहाँ पे अब कार्स है ना वो गिनी जा सकती हैं, तो आप इसका आंसर इस तरह दे सकते हैं, ich habe zehn Autos, I have ten cars. समझ आ गई आपको कि हमने जब किसी चीज़ की क्वालिटी बतानी है तो हम wie viel का इस्तेमाल करेंगे, जब क्वांटिटी बतानी है तो हम wie viele का इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि तुम्हारे कितने बच्चे हैं, wie viele Kinder hast du, या फिर तुम्हारी कितने बहनें हैं। तो ये ऐसी चीज़ें जो कि गिनी जा सकें वो आ जाएंगी wie viele में। अब हम बाकी W-Fragen को एग्जाम्पल्स के साथ अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। Übung यहाँ पे लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है एग्जाम्पल्स। Wo wohnen Sie?
वो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है वो के ऊपर। वो कहते हैं वेयर को, यानी कि इसमें कोई मोशन नहीं होती है, no motion, it's only talks about any point, ऐसा पॉइंट जो हरकत नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इस पे आप इस तरह क्वेश्चन फिर करते हैं कि वो wohnen Sie, where do you live, या फिर इस तरह भी पूछ सकते हैं वो ist deine Schule, where is your school. अब ये स्कूल है जो वो चल के एक जगह से दूसरी जगह तो नहीं ना जा सकता, ये तो एक पॉइंट है, ऐसा पॉइंट जो हरकत में नहीं है, इसमें कोई मोशन नहीं है। तो when we talk about wo, where, it's mean we talk about any point, ठीक है, which has no motion. Next है हमारे पास woher, woher kommen Sie, where are you from. फिर आप जहाँ से होंगे वो बताएंगे <clears throat> Ich komme aus Pakistan, ich komme aus India, इस तरह, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि इसमें मोशन होता है। वो में हमने क्या पढ़ा कि इसमें मोशन नहीं होता, it talks about only any point, but when we talk about woher it's always talk about any motion, ठीक है। ये हमें कोई हरकत बताता है कि कहाँ से हो, ठीक है, आने के बारे में बताता है woher kommst du, या फिर जैसे कि मैंने यहाँ लिखा है woher kommt sie, woher kommen Sie, woher kommt deine Frau, where is your wife from, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास wie, wie heißen Sie, what is your name. जब आप आइंस का पेपर देने जाएंगे तो आपसे इसी तरह के क्वेश्चन होंगे वहाँ पे कि wie heißen Sie, what is your name, ठीक है। Wie geht es Ihnen, how are you, या इस तरह अभी आप पूछ सकते हैं कि wie fahren Sie nach Lahore, ठीक है। तो आप इसका आंसर इस तरह दे सकते हैं, ich fahre nach Lahore mit dem Auto. Next है हमारे पास wann, wann fahren Sie nach Berlin. Wann कहते हैं when को, when are you going to Berlin, या फिर इस तरह भी आप पूछ सकते हैं wann gehen die Kinder in die Schule, okay. Welches Auto haben Sie, welches कहते हैं विच को, which car do you have. या फिर जब आपने पूछना है ना welches S लगाना है तो वो मतलब कि आप सिंगल का पूछ रहे हैं Auto का, जब आपने ज़्यादा Autos आगे लिखनी है तो फिर welche से आपको एस हटाना पड़ेगा। Welche Autos haben Sie, which cars do you have, ठीक है। तो ये आपने क्वांटिटी का हिसाब रखना है, ये छोटी मोटे जो पॉइंट्स हैं ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नोट कर लें आप साथ साथ। नेक्स्ट है हमारे पास wohin, wohin gehst du heute, where are you going today. अब देखें कि पहले हमने सबसे पहले जो जिक्र किया था वो था वो, वो, woher, wohin, ये एक ही फैमिली है। तो wohin हमें बताता है कहाँ को, वेयर टू, कहाँ को जा रहे हो, wohin gehen Sie, ठीक है। आगे एग्जांपल है हमारे पास wohin fährt dieser Bahn, Bahn कहते हैं ट्रेन को, तो यहाँ पे ट्रेन का पूछा जा रहा है कि वो ट्रेन कहाँ को जा रही है, वेयर टू। तो कोई बंदा मतलब आपसे दूर जा रहा हो, मैंने बोला है ना कि उसको कहते हैं हम wohin में इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह कोई चीज़ भी हो जो आपसे दूर जा रही हो उस पर भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। Wohin fährt dieser Bahn, where does this train go.
हो गया क्लियर। अब नेक्स्ट है हमारे पास वारुम। वारुम कहते हैं वाई, क्यों, ठीक है। तो इस पे आप इस तरह क्वेश्चन पूछ सकते हैं, वारुम lernen Sie Deutsch, क्या आप जो जर्मन है वो क्यों सीख रहे हो, ये भी तो हुआ ना क्वेश्चन। तो इसी तरह आप किसी से पूछ सकते हो कि वारुम kommst du zu spät, यानी कि वाई आर यू लेट, या फिर why are you coming so late. अब यहाँ पे हमें रीज़न देना पड़ेगा कि वाई ये काम आपने मतलब क्यों आप लेट आए हो, तो इसका कोई भी रीज़न दे दें। Mein Auto ist kaputt, यानी कि मेरी जो कार है वो टूट गई है, my car is broken. Next है हमारे पास wenn fragen Sie। अब वेन क्या है, वेन हूँ मैं, ये ऑब्जेक्ट पे क्वेश्चन है। वेन कहते हैं आकुजातिव को, मतलब आकुजातिव पे जब हम क्वेश्चन करते हैं तो वो विन हो जाता है। अच्छा, इसकी भी थ्री फॉर्म्स है। वेयर जो था ना वो था हु, वो था नॉमिनाटिव पे क्वेश्चन। विन वो आकुजातिव पे, विम जो है वो क्वेश्चन है उस पे दातिव पे। तो ये भी आ, याद रखना है आप लोगों ने, वेयर विन विम। जैसे यहाँ पे उन्होंने पूछा कि होम आर यू आस्किंग, ठीक है, तो इसका आप आंसर देंगे ich frage Sie, I am asking you, okay. या इसकी एक और भी मिसाल है कि wen seht ihr, कि होम डज ही सीज, ठीक है, तो इसका आंसर आप देंगे er sieht seinen Vater, he looks, या फिर वो देख रहा है, he sees his father. Next है हमारे पास वाज। वाज कहते हैं क्या को, was ist das, what is this, this is eine Pflanze, this is a plant. इसके बाद है हमारे पास वेयर पे क्वेश्चन के wer sind Sie, who are you. इसमें आपने बताना है अपना कोई प्रोफेशन बताना है, जैसे कि अगर आप टीचर हैं ना तो आप लिख दें ich bin Lehrer, तो अगर आप डॉक्टर हैं तो लिख दें ich bin Arzt। इसको एक और तरीके से पूछ सकते हैं, wer bist du, who are you, ich bin deine Freund, I am your friend. अब मैं आपको देने वाली हूँ बहुत ज़बरदस्त tips, जिसको सुनने के बाद आपकी बाकी जो डाउट्स रह गए ना वो भी सारे क्लियर होने वाले हैं, ठीक है। तो वो tips कुछ W-Fragen के अबाउट ही है, लेकिन ये थोड़ा डिफरेंट है। वेयर विन विम, ये क्या है, पीछे तो हमने इसको पढ़ लिया, सारा पढ़ लिया ना, लेकिन इसको केसेस के हवाले से भी समझना ज़रूरी है। जैसे कि वेयर है ना, इस ये नॉमिनेटिव केस में आता है, तो वेयर का जो अक्यूजेटिव केस है वो है विन, और उसका जो दातिव केस है वो है विम, ओके। वेयर को हम इस्तेमाल करते हैं किसी सब्जेक्ट पे सवाल करने के लिए, विन को हम इस्तेमाल करते हैं किसी ऑब्जेक्ट पे क्वेश्चन करने के लिए, यानी कि अक्यूजेटिव केस में, और विम यानी कि होम टू, जब आंसर भी दातिव में देना हो तो हम किसकी का पूछेंगे ना, किसकी चीज़ है ये, उसके लिए फिर हम इस्तेमाल करेंगे विम का। तो दोस्तों मैंने अपनी पूरी कोशिश की है कि जितना हो सके मैं आपको आसान तरीके से समझाऊं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।